या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेल संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्र में देवी महात्म का विशेश महात्यों है। देवियों में तृदेवी, नवदुर्गा, दश्महाविद्या और चोशठ योगनियों का समुँ है। अधिकतर देवियों को भगवान शंकर की पत्नी पार्वती से जोड़ कर देखा जाता है। नौरात्र में नो दिन तक देवी के अलग-अलग स्वरूपों की पूजा होती है, उपासना होती है। मदु और कैटव का वध करने के कारण उन्हें कैटवा भी कहा गया। चंड और मुंड नामक असुरूं का वध करने के कारण उन्हें चामुंडा कहा गया। दक्ष राजा की पुत्री दक्षाइनी से विवाह किया था। दक्षाइनी को ही सती कहा जाता है। माता पारवती शंकर की दूसरी पत्नी थी जो पूरुजन में सती थी। देवी पारवती के पिता का नाम हिमवान और माता का नाम रानी मैनावती था। सती और पारवती की कई बहने थी जिनकी भिन भिन नाम से पूजा की जाती है। माता पारवती को ही पाहडा वाली और शेरा वाली भी कहा जाता है। कुछ इन्हें माता अंबिका का ही आधात में रूप मानते हैं तो कुछ माता पारवती का रूप मानते हैं। परवत राज हिमाले की पुत्री होने के कारण उन्हें शैल पुत्री कहा जाता है। ब्रहमचारणी अर्थात जब उन्होंने तपश्चर्या द्वारा शिव को पाया तब उनका नाम पड़ा ब्रहमचारणी चंद्रघंटा अर्थात जिनके मस्तक पर चंद्र के आकार का तिलक है उधर से अंड तक वे अपने भीतर ब्रहमभांड को समेटे हुए हैं इसलिए क पूश्माणडा कहलाती हैं इनके पूत्र कार्तिकेय का नाम सकंद भी है इसलिए वे इसकंद की मादा सकंदमादा कहलाती हैं यग्जी की अगनी में भस्म होने के बाद महार्षjut कात्याइन की तपस्या से प्रसंट्र होकर उन्होंने उनके यहाँ पुत्री रूप में जन पारुति के पूत्र कार्थ के का नाम इस्कंद भी इसलिए वो इसकंद की माता कहलाती है और उन्हें सिंग पर सवार दिखाया गया है कात्याईनी को भी सिंग पर सवार बताया लाता है देवी कूशमांडा शेर पर सवार है माता चंदरघंटा भी शेर पर सवारी करती है शैल पुत्री और महागोरी व्रिशप पर सवारी करती है माता कालिरात्र की सवारी गर्दब है तो सिद्ध दात्री कमल पर विराजमान है अगली कड़ी में हम बात करेंगे दस महाविद्याएं कौन सी है इन दस महाविद्याओं के बारे में विस्तार से जानने के लिए हमारा अगला एपिसोड अवश्य देखें और अब हम बात करेंगे देवी मा के छटमे स्वरूप मा कात्याइनी की देवी मा के नो रूपों में छटमा रूप है मा कात्याइनी का कात्याइनी पारवती का ही दूसरा नाम है संस्कित शब्द कोश में उमा, कात्याईनी, गौरी, काली, हेमावती और ईश्वरी जैसे नामों का उल्लेख मिलता है शक्तिवाद में उन्हें शक्ति या दुर्गा जिसमें भद्रकाली और चंडिका भी शामिल है इसके अलावा यजुर्वेद के तैतिरिय अरहनक में भी उल्लेख मिलता है इसकंद पुराण में भी उल्लेख है कि वो परमेश्वर के नैसरगिक क्रोध से उत्पन हुई थी और देवी पार्वती द्वारा दिये गए सिंग पर आरूड होकर उन्होंने मैशा सुर का वद किया था वेख्षक्त की आदि रूबा है इसका उल्लेख पाडिनी पर पतंजली के महाभाष्ट में किया गया है जो दूसरी शताबदी ईसापूर में रचित गरंथ है मा का त्याइनी का वढ़न देवी भागवत पुराण और मारकंडिये रिशी द्वारा रचित मारकंडिये पुराण के देवी महात्य में भी किया गया है जिसे 400 से 500 ईसापूर में लिपिबध किया गया था बौध और जैन ग्रंथों और कई तांत्रिक ग्रंथों विशेश रूप से कालिका पुरान जो की दस्वी शताबदी में लिखा गया उसमें भी उलेक मिलता है जिसमें उद्यान या उडीसा में देवी कात्याईनी और भगवान जगनात का इस्थान बताया गया परमपरागत रूप से देवी दुरगा की तरह वे लाल रंग से जुड़ी हुए हैं नौरातर इस्थों में शष्टी को मा कात्याईनी की पूजा की जाती है इस दिन साधक का मन आग्या चकर में श्थिद होता है योग साधना में इस आग्या चकर का अत्यन्थी महत्वपू करने वाले ऐसे भक्तों को सहाज भाव से मा के दर्शन प्राप्त होते हैं। कि मा भगवती उनके घर पुत्री के रूप में जन्म लें। मा भगवती ने उनकी ये प्रार्थना स्विकार कर ली। कात्याईनी कहलाई। ब्रिच की घोपियों ने इनी की पूजा कालिंदी यमुना के तट पर की थी। ये ब्रिच मंडल की अधिश्ठात्री देवी के रूप में भी प्रतिष्ठत हैं। मा कात्याईनी का स्वरूप अतिंत चमकीला और भास्वर है। मा की चार भुजाई है। मात्याईनी तरफ का उपर वाला हाथ अभे मुद्रा में और नीचे वाला वर मुद्रा में है। बाई तरफ के उपर वाले हाथ में तलवार और नीचे वाले हाथ में कमल पुष्प सुशोबित है। मा कात्याईनी का वाहन सिंग है। मा कात्याईनी की भक्ति और उपासना द्वारा मनुश्य को बड़ी सरहल्था से अर्थ, धर्म, काम, मूच ये चारो फल प्राप्त होते हैं। वो इस लोक में स्थिर होकर अलोकिक तेज और प्रभाव से युक्त हो जाता है। न्वरात्र का छठा दिन मा कात्याईनी की उपासना का दिन होता है। इनके पूजन से अद्भुत शक्ति का संचार होता है और दुश्मनों का बुरी प्रवत्तियों का संहार करने में ये विक्ति को सक्षम बनाती हैं। इनका ध्यान गोधूली बेला में करना होता है। सूश्म जगत जो अद्रश्व अव्यक्त है जिसकी सत्ता मा का त्याइनी चलाती हैं वो अपने इस रूप में उन सब की सूचक हैं जो अद्रश्व या समझ के परे हैं। वास्तों में मा कात्याईनी दिविता के अतिगुप्त रहस्यू के प्रतीक हैं। सभी प्राकरतिक विपदाओं का संबंद मा के दिवे कात्याईनी रूप से हैं। वो क्रोद के उस रूप का प्रतीक हैं जो स्रिष्ट में स्त्रजनता, सत्य और धर्म के स्थापना करती हैं। मा का दिवे कात्याईनी रूप अव्यक्त के सूश्म जगत में नकारात्मक्ता का विनाश कर धर्म के स्थापना करता है। ऐसा कहा जाता है कि ज्ञानी का क्रोध भी हितकर और उप्योगी होता है जबकि अज्ञानी का प्रेम भी हानिप्रद हो सकता है इस प्रकार माका त्याइनी का क्रोध वो रूप है जो सब प्रकार की नकारात्मक्ता को समाप्त कर सकारात्मक उर्जा का संचार करता है और शक्तिरोपनी प्रसिद्ध अंबे आपको मेरा बार-बार प्रणाम है मैं आपको बार-बार नमन करता हूँ अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के सात्मे स्वरूप मा काल रात्र की यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अन्रोध है कि अभी सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें धन्यवाद देवी मा की कृपा आप पर सदयों बनी रहे जै मादूर के